दोस्तों, आप में से काफी सारे बच्चे आज की इस वीडियो का वेट कर रहे थे, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं फाइनली michel foucault को डिस्कस करने जा रहा हूं। michel foucault जो कि ट्वेंटियथ सेंचुरी के फेमस फ्रेंच फिलोसोफर और हिस्टोरियन थे, इन्होंने अपनी ज्यादातर लाइफ लाइब्रेरीज में या सेमिनार रूम्स में गुजारी स्टडी करते हुए। और दोस्तों, ट्वेंटियथ सेंचुरी में इनकी फैन फॉलोइंग बहुत ज्यादा थी। ये काफी हद तक मार्क्सिस्ट आइडियाज और यूटोपियन आइडियाज से प्रभावित थे, इंस्पायर्ड थे। इनकी राइटिंग्स पढ़कर, इनके क्रिटिसिज्म को पढ़कर लगता है। और इनकी इतनी फैन फॉलोइंग थी कैसे? दरअसल दोस्तों, करंट कैपिटलिस्ट सोसाइटी में जितनी भी चीजें मौजूद है ना, जैसे चाहे वो पुलिस हो, कोर्ट हो, लॉ हो, जेल हो, ये सारी चीजों को बहुत क्लोजली, जैसे फॉरेंसिक डॉक्टर होता है ना, जैसे मुर्दे का पोस्टमार्टम करते वक्त डॉक्टर्स उसकी बॉडी को क्लोजली एग्जामिन करते हैं, वैसे ही इन सब चीजों को इन्होंने बड़ा क्लोजली एग्जामिन किया था, मतलब क्लोजली स्टडी किया था। तो ये करंट कैपिटलिस्ट सोसाइटी के बहुत बड़े क्रिटिक थे। और इन्हीं सब चीजों के बीच में इनकी नजर पड़ती है एक कॉन्सेप्ट पर, जिसको इन्होंने बड़ा क्लोजली ऑब्जर्व किया। इस कॉन्सेप्ट का नाम है panopticon। काफी सारे बच्चों ने, जो कि पॉलिटी के स्टूडेंट्स हैं, आप में से काफी सारे बच्चे पॉलिटी के स्टूडेंट्स हैं, ये panopticon का जो कॉन्सेप्ट है इसके बारे में जरूर सुना होगा। इस कॉन्सेप्ट को ओरिजिनली इन्होंने नहीं दिया था। इस कॉन्सेप्ट को ओरिजिनली किसने दिया था? एक एटीन्थ सेंचुरी के फेमस फिलोसोफर थे जेरेमी बेंथम, नाम सुना होगा आपने, उन्होंने इस कॉन्सेप्ट को दिया था। पहले मैं इस कॉन्सेप्ट को समझाने की कोशिश करता हूं, ये panopticon का कॉन्सेप्ट है क्या। दरअसल दोस्तों, पहली बार जेरेमी बेंथम ने इस कॉन्सेप्ट की बात की थी, ये समझाने के लिए कि ये इनविजिबल डर कैसे काम करता है। चलिए समझाता हूं। मान लो एक जेल है, जेल सर्किल में बनी हुई है, ठीक है। उस जेल के अंदर बहुत सारे रूम्स हैं। मैं आपको पिक्चर के जरिए समझाने की कोशिश करता हूं। एक जेल है जो चारों तरफ गोल गोल बनी हुई है, जिसके अंदर बहुत सारे कैदी हैं। कैदी या पागल कुछ भी मान लो, उन कमरों में कैद है, ठीक है। उन कमरों में रोशनी है, यानी कि लाइट जल रही है, और बीचों बीच एक टावर बना हुआ है जेल के, जिसके अंदर एक आदमी उन सब कैदियों पर नजर रखे बैठा है। अब मैंने आपको बताया कैदी जिन कमरों में बंद है उन सब में लाइट जल रही है, या फिर एक लाइट है जो उन पर नजर रखे बैठी है, ठीक है। अब कमाल की बात क्या है दोस्तों, वो सारे कैदी इस बात को जानते हैं कि टावर में खड़ा हुआ आदमी एक वक्त पर सारे कैदियों पर नजर नहीं रख सकता। वो घूमेगा, चारों तरफ देखेगा एक एक कैदी को, लेकिन फिर भी उन सब में से एक भी कैदी भागने की कोशिश नहीं करता। ऐसा किस वजह से है? ऐसा इसलिए है कि उनके मन में एक इनविजिबल डर है, एक डर कि वहां पर टावर में खड़ा आदमी हमें ही देख रहा है, हो ना हो वो इस वक्त हमें ही देख रहा है, इसलिए वो भागने की कोशिश नहीं करते। तो इस कॉन्सेप्ट को बताया था जेरेमी बेंथम ने, इस स्ट्रक्चर को बनाकर दिया जेरेमी बेंथम ने। फिर ट्वेंटियथ सेंचुरी में हमारे michel foucault की नजर पड़ती है इस कॉन्सेप्ट पर। उन्होंने इसको क्लोजली स्टडी किया। मैंने आपको बताया ये ऐसे स्टडी करते थे जैसे फॉरेंसिक डॉक्टर करते हैं।
इस कॉन्सेप्ट को ढंग से स्टडी करने के बाद इन्होंने पता लगाया कि यह कॉन्सेप्ट सिर्फ़ जेल के संदर्भ में नहीं है कि जेल की बात की जा रही है। आज हमारी सोशल लाइफ में भी यही कॉन्सेप्ट अप्लाई होता है। कैसे? ये इनविजिबल डर आज सोसाइटी में हर जगह पर मौजूद है। एक तरीके से michel foucault ने इस कैपिटलिस्ट सोसाइटी को क्रिटिसाइज करने के लिए इस आइडिया को और ज़्यादा बड़ा कर दिया कि मैं बताता हूँ ये कैसे सोशल लाइफ में भी अप्लाई होता है। जैसे आप पेंडेमिक का एग्जांपल लो, यहाँ पर michel foucault ने भी पेंडेमिक का एग्जांपल दिया है। जैसे कोरोना कोरोना के टाइम पर घर के बाहर से पुलिस वालों की गाड़ियाँ घूम रही थी, हर दो दो घंटे में गाड़ी चक्कर लगाकर जाती थी, लेकिन फिर भी लोगों की हिम्मत नहीं होती थी कि दो घंटे के दरमियान वो बाहर निकलकर घूम सकें, क्योंकि उनके मन में डर था कि गाड़ी अभी आ जाएगी, गाड़ी अभी आ जाएगी और हम पे चिल्लाने लगेंगे पुलिस वाले। तो ये एक इनविजिबल डर होता है और एक ऐसा टावर है जो लोगों की सोशल लाइफ को भी कंट्रोल किए बैठा है। ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि लोग डिसिप्लिन में रहें और फ़िज़िकल सर्वेलेंस की हर जगह पर ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि हर इंसान पर नज़र नहीं रखी जा सकती। और इसके साथ साथ आप एक बात और नोट कर लो दोस्तों, इस कॉन्सेप्ट के बारे में michel foucault ने अपनी एक बुक डिसिप्लिन एंड पनिश में बताया था। तो चीज़ों को इतना क्लोजली ऑब्जर्व करने की वजह से michel foucault इतने फ़ेमस हैं। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको कुछ हेल्प मिली होगी और michel foucault के बारे में जानने को मिला होगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।